धर्मनगरी चित्रकूट में हिंदू एकता महाकुंभ के आयोजन का आज राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सर संचालक मोहन भागवत और जगत गुरु राम भद्राचार्य ने दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया। वहीं कार्यक्रम में उपस्थित राम भद्राचार्य देश के प्रमुख पीठों के पीठाधीश्वर भी महाकुंभ में अपने विचार रखे। आपको बता दें कि इस दौरान चित्रकूट में कार्यक्रम स्थल मंच पर पहुंचते ही संघ प्रमुख मोहन भागवत का मंच पर जोरदार स्वागत किया गया। इसके बाद उन्होंने कार्यक्रम को संबोधित भी किया। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव अपने दो दिवसीय दौरे पर मंगलवार को जौनपुर पहुंचे, जहां उन्होंने कई जनसभाओं को संबोधित किया। वहीं बुधवार को भी सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव अपनी विजय यात्रा लेकर निकले, जहां सपा के समर्थकों का सैलाब उमड़ पड़ा। आपको बता दें कि जौनपुर शहर से विजय यात्रा मलहनी और बदलापुर विधानसभा क्षेत्र के लिए निकली, जिसमें लोगों का भारी हुजूम दिखाई दिया। तो ऐसे में तस्वीरें आप देख सकते हैं जौनपुर में किस तरह से जनसैलाब उमड़ पड़ा। अखिलेश यादव दौरे पर थे और कितनी भारी भीड़ उनकी जनसभा, उनकी रैली में नजर आई। चुनावी प्रचार प्रसार पूरे तौर पर उत्तरप्रदेश में किया जा रहा है। इसी कड़ी में जौनपुर ये रथ लेकर विजय यात्रा निकाल रहे थे अखिलेश, जहां यात्रा में भारी जनसैलाब देखा गया। उत्तरप्रदेश के बलिया में समाजवादी पार्टी की ओर से आयोजित भूमिहार सभा कार्यक्रम में सपा के पूर्व मंत्री नारद राय ने खुले मंच से पुलिस वालों को धमकी दे डाली। आपको बता दें, अपने धमकी भरे अंदाज में उन्होंने कहा कि उनकी अगर सरकार बनी तो पुलिस वाले उनके सभी लोगों को पानी पिलाते नजर आएंगे। आपको बता दें कि नारद राय ने इस कार्यक्रम के लिए अनुमति ली थी और उसके बावजूद इस सभा में कोई पुलिस वालों की ड्यूटी नहीं लगाई गई थी, जिससे पूर्व मंत्री जी खासा नाराज दिखे। तो बलिया का ये पूरा मामला है, जहां पर सपा नेता के ये बोल बिगड़ते हुए नजर आए, पुलिस कर्मियों को सपा नेता धमकी देते नजर आए। तो आपको बता दें कि सपा नेता के बोल बिगड़े हैं। दरअसल आपको बता दें कि चुनावी प्रचार प्रसार पूरे तौर पर किया जा रहा है। इसी कड़ी में सपा के नेता जो है रैली करने के लिए पहुंचे थे। खुले मंच से पुलिस वालों को उन्होंने धमकी दे डाली। दरअसल उन्होंने इजाजत लेकर अपना कार्यक्रम रखा था, लेकिन उसके बाद भी पुलिस वालों की ड्यूटी वहां नहीं लगाई गई। उन्होंने पुलिस वालों को धमकी देते हुए मंच से कहा कि अगर उनकी सरकार बनती है तो पुलिस वाले उनकी सरकार के सभी लोगों को पानी पिलाते नजर आएंगे और इसीलिए कह सकते हैं कि सत्ता में आने के लिए किस तरह से बयानबाजी हो रही है, इसका भी पूरी तरह से बिल्कुल ध्यान नहीं रखा जा रहा कि किस तरह से आप किसके लिए किन शब्दों का इस्तेमाल करें। इसीलिए बोल यहाँ पर बिगड़ते हुए सपा नेता के नजर आए। तो चलिए आगे बढ़ते हुए रुख करेंगे कुछ और खबरों का। बांदा में बेअब्रू तहसील के दफ्तरा गांव में लेखपाल के साथ बैठे सहयोगी का पैसे लेते एक वीडियो वायरल हो गया। आपको बता दें कि खेत की नाप के नाम पर लेखपाल ने पैसे की मांग की थी, वहीं पैसे लेते घूसखोर लेखपाल का ये वीडियो वायरल हो गया है। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं, बांदा का ये पूरा मामला है जहां पर लेखपाल का ये घूस लेते हुए वीडियो वायरल हो रहा है। दरअसल खेत के नाप के नाम पर पैसे मांगे गए थे, जिस दौरान ये पैसे लिए जा रहे थे और ये घूस ली जा रही थी, उस समय वहां पर मौजूद किसी ने ये वीडियो बना लिया, जिसको अब सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया है। बिजनौर में चार दिन पहले मंदिर के पुजारी की हुई हत्या का पुलिस ने पर्दाफाश कर दिया है। साथ ही हत्या में शामिल एक आरोपी को भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। वहीं पूछताछ में आरोपी ने बताया कि सट्टे के लकी नंबर को लेकर मृतक पुजारी रामदास गिरी और आरोपी के बीच नोकझोंक हो गई थी। वहीं इस दौरान डंडा लगने से पुजारी की मौत हो गई है। तो बिजनौर का ये पूरा मामला है जहां पर पुजारी की हत्या का खुलासा पुलिस ने कर दिया है। साथ ही खुलासा करते हुए पुलिस ने एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है।
जो लगभग अट्ठावन साठ साल के थे, जय महाकाली मंदिर के पुजारी थे। किसी अज्ञात व्यक्ति द्वारा लाठियों से चोट पहुंचा करके उनकी हत्या की गई थी। पुलिस ने, सर्विलांस टीम ने, स्वाट टीम ने उसका अनावरण किया है। घटना का मोटिव बाबा जी द्वारा सट्टे का लकी नंबर निकलवाना, जिसमें कई लोग उसमें नंबर निकलवाते थे।
गोंडा में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र दवा के बजाय दारू का अड्डा बन गया है। आपको बता दें कि यहां तैनात डॉक्टर लोगों को दवा देने से ज्यादा अस्पताल में ही शराब पार्टी के लिए दावत देते हैं। दरअसल सीएचसी मुजेहना पर तैनात डॉक्टर विवेक मिश्रा आए दिन यहां शराब के नशे में धुत रहते हैं। तो वीडियो भी आप देख सकते हैं, गोंडा का पूरा वीडियो है जहां पर दारू का अड्डा ये सीएचसी बनता हुआ नजर आ रहा है। किस तरह से अस्पताल में दारू पार्टी हो रही है ये आप तस्वीरों के जरिए देख सकते हैं।
हमीरपुर के सुमेरपुर थाने के पास एक दबंग बाबा ने मानसिक रूप से विक्षिप्त युवक को मार मार कर लहूलुहान कर दिया। साथ ही उस पर चोरी करने का झूठा आरोप भी लगा दिया। वहीं जब लोगों ने इसका विरोध किया तो आरोपी बाबा ने वहां मौजूद लोगों से गाली गलौज कर दी। कुशीनगर के लक्ष्मीगंज में बंद चीनी मिल को चलवाने के लिए भारतीय किसान यूनियन की ओर से लगातार धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। आपको बता दें कि मिल की ओर से अभी तक किसानों का बकाया भुगतान नहीं किया गया है, जिसकी वजह से वो खासा नाराज हैं और आंदोलन की चेतावनी दे रहे हैं। मथुरा रेलवे स्टेशन पर कर्नाटक एक्सप्रेस में किसी शरारती तत्व की ओर से बम की सूचना दिए जाने से रेलवे विभाग में हड़कंप मच गया। वहीं आनन फानन में ट्रेन को मथुरा जंक्शन स्टेशन पर रोककर भारी पुलिस बल के साथ सघन चेकिंग की गई। वहीं इस चेकिंग के बाद ट्रेन को सकुशल रवाना कर दिया गया। खबरों की माने तो मोबाइल की लोकेशन के आधार पर फर्जी सूचना देने वाले आरोपी को दिल्ली में गिरफ्तार कर लिया गया है।